नमस्कार दोस्तों, Taliban के टेक ओवर के बाद धीरे धीरे जो इसके इंप्लीकेशंस हैं वो सामने आते जा रहे हैं। यहाँ पर अब आपको देखने को मिलेगा कि जो भी एक्सपोर्ट इंपोर्ट होता था भारत के साथ Afghanistan का, उसको यहाँ पर रोक दिया गया है Taliban के द्वारा। ये आप यहाँ पर न्यूज देख सकते हो, Taliban stops exports imports from India, FIEO के द्वारा बोला गया। तो इसके बारे में हम डिटेल से जानेंगे कि यहाँ पर जो ट्रेड है वो किस प्रकार का होता है, Afghanistan और भारत के बीच में कौन से प्रोडक्ट्स के एक्सपोर्ट इंपोर्ट होते हैं, इसका इंप्लीकेशंस क्या होगा और जो ओवरऑल बिजनेस एनवायरनमेंट है उसके ऊपर क्या इंपैक्ट आ सकता है, इसके बारे में हम समझने की कोशिश करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो सिंपली आपको हमारे ऐप को डाउनलोड करना है या फिर StudyIQ dot com पर जा सकते हैं। चाहे आप किसी भी exam की preparation कर रहे हो, स्टेट पीसीएस हो, जो भी है, बहुत कम दाम पर आपको हमारे ऐप पर, वेबसाइट पर सारी जानकारी मिल जाएगी। आप इन कोर्सेज के माध्यम से अपनी तैयारी को और बेहतर कर पाएंगे। चलिए देखते हैं एग्जैक्टली यहां पर हो क्या रहा है। यहां पर एक बॉडी है, ऑर्गेनाइजेशन है, जिसका नाम है federation of Indian export organisation, FIEO इसको कहते हैं। मतलब कि यहां पर जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट होता है उससे रिलेटेड चीजों के ऊपर डील किया जाता है। उनके द्वारा वेडनेसडे को ही कल ही यहां पर बताया गया कि Taliban ने जब से काबुल के ऊपर कैप्चर किया है और उसको देखते हुए यहां पर जितने भी इंपोर्ट एक्सपोर्ट हैं भारत के साथ उसको यहां पर अभी के लिए बंद कर दिया है। इसके जो डायरेक्टर जनरल हैं अजय शाह, उन्होंने इसके बारे में जानकारी दी। बेसिकली उनका यह कहना था कि पाकिस्तान और Afghanistan के बीच में जितने भी ट्रांजिट रूट्स हैं उसको बंद कर दिया गया। अब आपको समझने की जरूरत है, अगर आप देखोगे ये Afghanistan का मैप है और यहां पर ईस्टर्न साइड में पूरा आपको पता होगा जो बाउंड्री है वो आपका पाकिस्तान के साथ जुड़ता है। ये आप देख पाएंगे जैसे कि खैबर पास हो गया, कराची वाला यहां पर एरिया हो गया, सॉरी कराची नहीं है, कराची तो आपका सिंध प्रोविंस में आ जाएगा। खरलाची बेसिकली एक जगह है यहां पर पास है, गुलाम खान हो गया, इसके अलावा अंगूर अदा हो गया। एक और आपने अक्सर नाम सुना होगा यहां पर, जब सबसे पहली बार Taliban ने इस ट्रांजिट रूट को अपने अंडर में ले लिया था जिसका नाम है चमन स्पिन बोल्डोक। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट आपका ट्रांजिट रूट है और ज्यादातर जो ट्रांजिट रूट है उसको सबसे पहले कैप्चर करने की कोशिश की थी Taliban ने, क्योंकि ये ऐसे पॉइंट्स होते हैं जहां पर जितने भी गुड्स की मूवमेंट है वो देखने को मिलती है और अगर आपने एक बार ट्रांजिट पॉइंट को कैप्चर कर लिया तो वहां पर जो भी रेवेन्यू कलेक्शन वगैरह है वो वहां पर कर पाएंगे। और ये जितने भी ट्रांजिट रूट है यहां पर इंपोर्ट एक्सपोर्ट को रोक दिया गया है। अब क्या होता है कि यहीं से हमारा ज्यादातर अगर आप देखोगे पाकिस्तान के थ्रू जो ट्रक्स वगैरह होते हैं वो पास होते हुए भारत में जम्मू कश्मीर में आते हैं और इस तरह से कारोबार काफी लंबा होता है। अब क्योंकि इन ट्रांजिट रूट्स को रोक दिया गया है तो जाहिर सी बात है कि भारत के साथ जो ट्रेड है, एक्सपोर्ट इंपोर्ट है, वो वहां पर रुक जाता है। और इसी को लेकर जो सहाय हैं, डायरेक्टर जनरल हैं FIEO के, उनके द्वारा कहा गया कि हम काफी क्लोज वॉच रख रहे हैं इन सारे मूवमेंट्स को लेकर और India is not only one of the largest trade partner, मतलब Afghanistan के लिए जो काफी इंपॉर्टेंट देश है वो भारत एक आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा हमारे बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हैं, इनफैक्ट आपको पता है थ्री बिलियन डॉलर से भी ज्यादा का हमने वहां पर निवेश किया गया है। अगर हम बात करें एक्सपोर्ट इंपोर्ट के वैल्यू की, मतलब कितने वैल्यू के गुड्स एक्सपोर्ट इंपोर्ट होते हैं, तो स्पेसिफिकली अगर हम एक्सपोर्ट की बात करें जो हम Afghanistan को भेजते हैं गुड्स अलग-अलग, तो उसकी वैल्यू 2021 में अगर आप देखोगे it is around 835 million dollar के आसपास, और जो हम इंपोर्ट कराते हैं उसकी वैल्यू अभी आपको करीब 510 मिलियन डॉलर के आसपास देखने को मिलेगी। ठीक है, तो ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है दोनों देशों के लिए। और कौन से गुड्स का एक्सपोर्ट इंपोर्ट किया जाता है, तो भारत एक्सपोर्ट करता है, मतलब हम Afghanistan के अंदर भेजते हैं, जैसे शुगर हो गया, फार्मास्यूटिकल्स बहुत इंपॉर्टेंट है, जो दवाइयां होती हैं वो हम भेजा करते हैं, अपैरल हो गया, टी, कॉफी, स्पाइसेस, ट्रांसमिशन जो टावर्स हैं, ये सारी चीजें हम Afghanistan के अंदर भेजते हैं। और यूजुअली अगर आप देखोगे Afghanistan से भारत में क्या आता है, तो वो मेनली आता है ड्राई फ्रूट्स, जो काजू, किशमिश, ये जो सारी चीजें हैं वो आपको देखने को मिलेगा। और इसके अलावा कुछ लिटिल गम हो गया, अनियंस हो गए, ये भी हम भारत के अंदर इंपोर्ट कराते हैं Afghanistan से। लेकिन अब इसका इंप्लीकेशन क्या होगा, जाहिर सी बात है कि जो ड्राई फ्रूट्स के प्राइसेस वगैरह हैं उसमें आपको इजाफा देखने को मिलेगा। और ये आप देख सकते हो, बताया जा रहा है कि आगे आने वाले दिनों में करीब 85% का, देखिए कोई छोटा मोटा आंकड़ा नहीं होता है, 85% जंप कर सकता है भारत के अंदर जो ड्राई फ्रूट्स के प्राइसेस हैं। ऑल्दो अभी के लिए कोई बहुत बड़ा जंप नहीं हुआ है, लेकिन स्टिल यहां पर यह साफ दिखाता है कि अगर एक्सपोर्ट इंपोर्ट लंबे समय तक रुका रहेगा तो इसका बड़ा जंप हमें यहां पर देखने को मिल सकता है। ऑलरेडी बताया जा रहा है कि जम्मू रीजन में 10 से 15 दिन में पिछले यहां पर डिसरप्शन आ रखा है, सप्लाई नहीं आ पा रही है अच्छे से। इसकी वजह से आप देखोगे तो यहां पर जो रेजिन्स हो गए, किशमिश हो गया, उसमें 200 रुपीस पर किलोग्राम में इजाफा हुआ है। पिस्ताचियो हो गया, इसमें 250 रुपए पर किलोग्राम का इजाफा हुआ है। तो ये धीरे-धीरे आपके बढ़ते जाएंगे और काफी तेजी से आपको बढ़ते हुए देखने को मिलेगा। ऑल्दो यहां पर जो सहाय हैं उनका यह कहना है कि जो सिचुएशन है वो काफी फास्ट चेंज हो रही है वहां पर, लेकिन वो एक्सपेक्ट करते हैं कि बहुत ही जल्द यहां पर जो ट्रेड टाइज हैं उसको नॉर्मलाइज कर दिया जाएगा। क्योंकि यहां पर यह भी कहना है कि Taliban भी तो लेजिटिमेसी चाहता है। अगर सपोज Taliban लंबे समय तक एक्सपोर्ट इंपोर्ट को बंद करके रखेगा तो उसको उतनी लेजिटिमेसी नहीं मिल पाएगी, तो मतलब वो जो इंटरनेशनल रिकॉग्निशन होता है वो भी नहीं मिल पाएगा। तो इस बात को Taliban समझेगा और जो ट्रेड हम जिस प्रकार से कर पाते थे वो शायद आगे चलकर चालू रहेगा, ऐसा यहां पर बताया जा रहा है। और Taliban को भी ये बात पता है कि भारत का जो रोल है वो काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है। ऑल्दो इसके साथ साथ मैं आपको यह भी बता दूं कि कुछ ऐसे चीजें हैं जो हम एक्सपोर्ट करते हैं Afghanistan के अंदर, वो अभी के लिए कंटिन्यू है, लेकिन वो पाकिस्तान के रूट के माध्यम से नहीं होगा, क्योंकि वो तो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया स्टार्टिंग में कि उन सारे ट्रांजिट रूट्स को बंद कर दिया गया है। लेकिन आपने इंटरनेशनल नॉर्थ साउथ कॉरिडोर के बारे में सुना होगा, जैसे कि आप देख सकते हो मुंबई से अगर ये कनेक्ट करता है तो ये नॉर्मल जो आपका लाइन्स है वो आप देखने को मिलेगा, ये बहुत लंबा होता था। इसके लिए यहां पर आपने सुना होगा बंदर अब्बास। बंदर अब्बास ध्यान रखिएगा कि जब आप भारत की तरफ से ईरान की तरफ जाओगे तो चाबहार पोर्ट पहले आता है, उसके बाद यहां पर स्ट्रेट ऑफ होर्मुज को क्रॉस करके आता है बंदर अब्बास। ठीक है, ये पोर्ट से अगर आप देखोगे तो इसको नॉर्थ साउथ ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर कहते हैं। जो गुड्स वगैरह है वो हमें जो भेजना है वो इसके माध्यम से किया जाता है। अब इसी में क्या होता है कि यहां पर कई सारे गैप्स हैं जिसके माध्यम से हम Afghanistan के अंदर भी एक्सपोर्ट इंपोर्ट करते हैं। तो इधर से जो एक्सपोर्ट किया जाता है Afghanistan से, कुछ गुड्स ही होते हैं ऐसे जो कि हम अभी भी कर पा रहे हैं। इसके अलावा दुबई के माध्यम से जी, ये जो यूएई आप देख रहे हो यहाँ पर, ये जो देश है, यहाँ पर दुबई से भी हम जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट करते हैं थोड़ी बहुत चीजें हो पा रही हैं, लेकिन पाकिस्तान से जो सारी चीजें हैं वो अभी के लिए बंद हो चुका है। इसके अलावा इन सारी चीजों को देखते हुए जो नेक्स्ट इंप्लीकेशन होगा वो होगा भारत के बिजनेसेस को लेकर। मैं आपको कुछ कंपनीज के नाम बताता हूं। KEC international, Kalpataru power transmission के बारे में सुना होगा, तो इनके बहुत सारे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट चल रहे थे। तो ये बताया जा रहा है कि ये तो अभी के लिए कंटिन्यू रहेगा, लेकिन आगे आने वाले फ्यूचर में जो भी प्रोजेक्ट्स हैं उसके ऊपर बहुत सारे अनसर्टेनिटी आ गई हैं, क्योंकि यहां पर बताया जा रहा है कि जो इंडियन एम्प्लॉयज वगैरह हैं, आपको पता ही ऑलरेडी उनको रिकॉल कर लिया गया है। ऑल्दो यहां पर ऐसा नहीं है कि कोई भारत के कंपनीज को बड़ा लॉस होने वाला है, क्योंकि इस तरह के देशों में, चाहे मिडिल ईस्ट का Afghanistan हो गया, जो जहां पर लड़ाई वगैरह होती है ना, तो वहां पर क्या होता है कि जो इंडियन बिजनेसेस हैं वो अपने काम को इंश्योर करा लेते हैं। तो यहां पर it is financed by international agencies. तो एक प्रकार से आप कह सकते हो कि भारत के कंपनीज को ऐसा कोई बड़ा लॉस नहीं होने वाला है, लेकिन फ्यूचर में यहां पर जो भी प्रोजेक्ट्स वगैरह जो प्रोस्पेक्ट बन सकता था, एक इन्वेस्टमेंट की अपॉर्चुनिटी आ सकती थी, वो नहीं आ पाएगा। फॉर एग्जांपल अगर हम वैपकॉस की बात करें, ये जो पब्लिक सेक्टर कंपनी है, ये बेसिकली क्या करती है, वाटर से रिलेटेड सर्विसेज हो गया, पावर हो गया, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हो गया, ये सारी चीजें इस कंपनी के द्वारा की जाती थी। लेकिन अब आगे फ्यूचर में जो नए प्रोजेक्ट्स हैं उसके ऊपर ये बिडिंग शायद अब नहीं कर पाएंगे, क्योंकि काफी चीजें चेंज हो चुकी हैं आपका Afghanistan के अंदर। तो ये प्रेजेंट में सिचुएशन है दोस्तों एक्सपोर्ट इंपोर्ट को लेकर। I hope कि इसमें सब कुछ जो भी था अभी के लिए मैंने आपको बता दिया है। लेकिन जाने से पहले, क्योंकि हम एक्सपोर्ट इंपोर्ट की बात कर रहे हैं, यहां पर बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो सकते हैं इस क्वेश्चन में। क्या आप बता सकते हो कि भारत जो है सबसे ज्यादा टी कहां से इंपोर्ट कराता है? ध्यान रखिएगा, मैं एक्सपोर्ट की बात नहीं कर रहा हूं, एक्सपोर्ट तो हम करते ही हैं बड़ी मात्रा में और देशों में, लेकिन इंपोर्ट हम कौन से देश से सबसे ज्यादा कराते हैं चाय का, टी का? इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो आपको मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर भी आप मुझसे यहाँ पर जुड़ सकते हैं। प्लस अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, जैसा मैं आपको बता रहा था, तो बहुत ही कम दाम पर सारे कोर्सेज, किसी भी exam की तैयारी कर रहे हो, हमारे ऐप को डाउनलोड करिए StudyIQ डॉट कॉम पर, सारी चीजें आपको उपलब्ध करा दी जाएंगी। I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.